नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand हाई कोर्ट ने रद्द की 2021 नियोजन नीति, दसवीं बारहवीं Jharkhand से पास की बाध्यता खत्म। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग नियुक्ति नियमावली को चुनौती देने को लेकर दायर याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन एवं न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने सभी पक्षों की ओर से बहस और दलीलें सुनने के बाद नियोजन नीति पर अपना फैसला सुरक्षित रखा था। अदालत ने अपना फैसला सुनाते हुए राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2021 में पारित नियोजन नीति को रद्द कर दिया है। इसके साथ ही रमेश हांसदा की ओर से दाखिल याचिका को अदालत ने स्वीकार कर लिया है। Jharkhand हाई कोर्ट के तीन न्यायाधीशों की बृहद पीठ ने यह फैसला सुनाया। बता दें, हाई कोर्ट के आदेश के बाद अब वैसे अभ्यर्थी भी जेएसएससी और जेपीएससी द्वारा ली जाने वाली नियुक्ति प्रतियोगिता में शामिल हो सकते हैं, जिन्होंने Jharkhand के बाहर दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई की है। गौरतलब है कि रमेश हांसदा एवं अन्य ने Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर राज्य सरकार द्वारा जेएसएससी नियमावली में किए गए संशोधन को गलत बताया था। Jharkhand के स्कूली बच्चों को अब दोपहर एक से डेढ़ के बीच मिलेगा भोजन। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चों को दिए जाने वाले मिड डे मील के समय में बदलाव किया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के निर्देश के बाद भोजन देने की नई समय सारणी जारी हो गई है। जारी अधिसूचना में सचिव ने कहा है कि Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकार कार्यकारिणी की बैठक 18 नवंबर को हुई थी, जिसमें यह बात संज्ञान में आई थी कि 1 जुलाई से 31 मार्च तक मिड डे मील का समय दोपहर अढ़ाई बजे से तीन बजे तक है। इस कारण घर से बच्चे नाश्ता करके सुबह आठ पचपन पर स्कूल आते हैं, फिर उन्हें दोपहर दो बजकर तीस मिनट तक भूखे रहना पड़ता है। क्षेत्र भ्रमण के क्रम में भी यह मामला संज्ञान में आया। राज्य कार्यकारिणी समिति की बैठक में मध्याह्न भोजन की समय अवधि को दोपहर एक बजे से लेकर डेढ़ बजे तक किए जाने का प्रस्ताव पारित करते हुए संशोधित आदेश जारी करने का निर्णय लिया गया है। जेएसएससी की नई नियमावली के तहत जारी सभी विज्ञापन रद्द। Jharkhand हाईकोर्ट ने जेएसएससी की संशोधित नियुक्ति नियमावली खारिज कर दी है। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ ने संशोधित नियमावली के तहत जारी नियुक्ति के सभी विज्ञापन को भी निरस्त कर दिया। अदालत ने कहा है कि जेपीएससी कोर्ट के आदेश के आलोक में उसके तहत फिर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करे। सात सितंबर को अदालत ने मामले में सभी पक्षों को सुनवाई पूरी होने के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। पूर्व में सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा था कि अगर संशोधित नियमावली के तहत कोई नियुक्ति प्रक्रिया अपनाई जाती है तो वह कोर्ट के अंतिम फैसले से प्रभावित होगी, इसलिए अदालत ने सभी विज्ञापन को रद्द कर दिया है।
शीतकालीन सत्र की तैयारी, सर्वदलीय बैठक से दूर रही बीजेपी। शीतकालीन सत्र को लेकर बुलाई गई सर्वदलीय बैठक में बीजेपी पार्टी एक बार फिर अनुपस्थित रही। हालांकि Jharkhand विधानसभा में देर शाम तक चली इस बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सहित विभिन्न दलों के नेता जरूर स्पीकर के साथ बैठक करते रहे। बता दें, Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र उन्नीस से तेईस दिसंबर तक होगा। शीतकालीन सत्र शांतिपूर्ण संचालित करने को लेकर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने शुक्रवार को सर्वदलीय बैठक की। इस बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, कांग्रेस से डॉक्टर रामेश्वर उरांव, माले विधायक विनोद सिंह, आजसू से लंबोदर महतो उपस्थित थे। हालांकि इस बैठक से एक बार फिर विपक्षी दल बीजेपी दूर रहा। इस बैठक में बीजेपी से कोई भी प्रतिनिधि नहीं दिखा। अमित शाह की मौजूदगी में होने वाली बैठक में सुलझेगा Jharkhand पेंशन देनदारी मामला। कोलकाता में 17 दिसंबर को होने वाली पूर्वी क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय परिषद की बैठक में Jharkhand बिहार के बीच पेंशन विवाद एक बार फिर उठेगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में होने वाली यह बैठक कई मायनों में महत्वपूर्ण है। Jharkhand ने राज्य हित और अंतर्राज्यीय सहयोग मतभेद के कई अन्य मुद्दे उठाने की तैयारी की है। इसमें नक्सलवाद, पानी का बंटवारा जैसे विषय भी शामिल है। पूर्वी क्षेत्रीय अंतर्राज्यीय परिषद में पांच राज्य बंगाल, बिहार, उड़ीसा, Jharkhand और सिक्किम शामिल है। यह बैठक पश्चिम बंगाल के राज्य सचिवालय नबान्ना के सभागार में आयोजित होगी। मेजबान राज्य होने के नेता बैठक की अध्यक्षता ममता बनर्जी करेंगे। बैठक में Jharkhand की ओर से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन या उनके प्रतिनिधि के तौर पर किसी मंत्री के भाग लेने की संभावना है। नए साल में विकास यात्रा निकालेंगे cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इन दिनों खतियानी जोहार यात्रा पर हैं। यह यात्रा राज्य के सभी जिलों में चलाया जा रहा है। इस यात्रा के बाद सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद विकास यात्रा निकालने की तैयारी में है, जिसमें cm Hemant सोरेन भी शामिल होंगे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खतियानी जोहार यात्रा समाप्त होने के बाद नए वर्ष में विकास यात्रा की शुरुआत की जाएगी। मुख्यमंत्री ने इस ताबड़तोड़ यात्रा को मिशन 2024 से जोड़कर देखा जा रहा है। सत्तारूढ़ दल सीएम की यात्रा से उमड़ रही भीड़ को भुनाना चाहती है। यही वजह है कि सत्तारूढ़ दल इसे सफल बनाते हुए उपलब्धि गिनाने में जुटी है। परीक्षा पे चर्चा में Jharkhand की छत्तीस स्कूल लेंगे भाग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में प्रत्येक वर्ष होने वाली परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में इस वर्ष Jharkhand के छत्तीस स्कूल भाग लेंगे। प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम में छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों से संवाद करेंगे। वे बच्चों को परीक्षा के दौरान तनाव मुक्त रहने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। इसमें भाग लेने के लिए 30 दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन होगा। बता दें, रजिस्ट्रेशन के लिए छात्रों, शिक्षकों और अभिभावकों को अलग अलग थीम पर निबंधन लिखना होगा। निबंधन को परीक्षा पे चर्चा की वेबसाइट पर अपलोड करना होगा। इसी के आधार पर अंतिम रूप से छत्तीस स्कूलों के प्रतिभागियों का चयन होगा, जो कि दिल्ली में परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में शामिल होंगे।
शिक्षा मंत्री ने कहा, हम कोनो डरने वाला हैं, न कभी डरे हैं न डरेंगे। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को लगातार जान से मारने की धमकी मिल रही है। एक बार फिर पत्र भेज उन्हें जान से मारने की धमकी दी गई। इस संबंध में पत्रकारों ने जब मंत्री से पूछा तो उन्होंने कहा है कि ये मंचलों का काम है, हम कोनो डरने वाला हैं। जगरनाथ महतो न कभी डरा है न कभी डरेगा। उन्होंने यह भी कहा है कि ये सब होता रहता है, ये मंचलों का काम है, इससे कुछ होने वाला नहीं है। कुछ काम नहीं है तो दो लाइन लिख दो। प्रधानमंत्री को धमकी देते हैं, मंत्री को धमकी देते हैं, इन सबसे जगरनाथ महतो घबराने वाला नहीं है। जब उनसे पूछा गया है कि क्या यह आपको डराने के लिए किया गया है तो श्री महतो ने कहा, हम कोनो डरने वाला हैं। जगरनाथ महतो न कभी डरा है न कभी डरेगा। Jharkhand में पचास हज़ार शिक्षकों की भर्ती फंसी। Jharkhand हाई कोर्ट के एक फैसले से पचास हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति का मामला फंस गया है। इस फैसले की वजह से प्राथमिक से लेकर प्लस टू विद्यालय तक की नियुक्ति फिलहाल लटक गई है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 के आधार पर बदलाव किया गया था। बता दें, संशोधित नियमावली में प्राथमिक, हाई स्कूल व प्लस टू शिक्षक नियुक्ति में भी आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए Jharkhand से मैट्रिक इंटर की परीक्षा पास होना अनिवार्य कर दिया गया था। Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली दो हज़ार इक्कीस को रद्द किए जाने के बाद अब इस नियमावली के तहत होने वाली सभी नियुक्तियां फिलहाल फंसी हुई है। Ranchi के हिंदपीढ़ी में युवक की हत्या के बाद पांच घरों में लगा दी आग। Jharkhand की राजधानी Ranchi में एक युवक की हत्या के बाद स्थानीय लोगों का आक्रोश भड़क गया है। गुस्साए लोगों ने पांच घरों में आग लगा दी। मामले Ranchi के हिंदपीढ़ी थाना क्षेत्र का है। देर रात तक हंगामा जारी रहा, जहां भारी संख्या में पुलिस बल को तैनात कर दिया गया है। पुलिस मामले को शांत कराने में जुटी हुई है। जानकारी के मुताबिक शुक्रवार को दिन में करीब साढ़े ग्यारह बजे से बारह बजे के बीच हिंदपीढ़ी थाना क्षेत्र में स्थित लिटिल गार्डन स्कूल के पास निजामनगर निवासी मोटू नाम का लड़का अमजद मोबाइल लूटने की कोशिश कर रहा था। अमजद के विरोध करने पर मोटू ने चाकू मार दिया, जिससे अमजद का पेट फट गया। उनतीस दिसंबर को 50 मॉडल स्कूल का उद्घाटन करेंगे मुख्यमंत्री Hemant. Jharkhand में 29 दिसंबर को 50 मॉडल स्कूलों की शुरुआत होगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन इन स्कूलों का उद्घाटन करेंगे। ये बातें प्रदेश के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने शुक्रवार को कही। शिक्षा मंत्री राजधानी Ranchi के होटल रेडिसन ब्लू में सेव द चिल्ड्रेन की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। Jharkhand के बच्चों को बेहतर शिक्षा देने के उद्देश्य से सेव द चिल्ड्रेन की ओर से किए गए प्रयासों और उसके परिणाम पर चर्चा के लिए आयोजित कार्यक्रम में शिक्षा मंत्री ने कहा है कि हमने कहा था कि सरकारी स्कूलों के बच्चे प्राइवेट स्कूल के बच्चों को टक्कर देंगे। इस बार के रिजल्ट में हमने इसे साबित कर दिया है।
शिक्षा के मामले में अन्य राज्यों को टक्कर देगा Jharkhand मंत्री। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि बच्चों को शिक्षित करने में जिस तरह से समाज के लोगों का सहयोग मिल रहा है, यह सहयोग जारी रहा तो आने वाले दिनों में अन्य राज्यों को शिक्षा के मामले में Jharkhand टक्कर देगा। उन्होंने कहा है कि जब हेमंत सोरेन के नेतृत्व में प्रदेश में सरकार का गठन हुआ और जगन्नाथ महतो को शिक्षा मंत्री बनाया गया तो कई लोगों ने सवाल खड़े किए थे। श्री महतो ने कहा है कि लोगों ने कहा है कि दसवीं पास को शिक्षा मंत्री बना दिया है, वह क्या काम कर लेगा। तब मैंने कहा था कि जगन्नाथ महतो किसी भी मंत्री से बेहतर होगा। मैंने स्कूल का रंग बदल दिया, कपड़े का रंग बदल दिया और पढ़ाई को भी बदल देंगे। उन्होंने कहा है कि हमने जो कहा था करके दिखा दिया। हमने कहा था कि मैट्रिक और इंटर की पढ़ाई में सरकारी स्कूलों के बच्चे प्राइवेट स्कूल को टक्कर देंगे, हमने करके दिखाया है। Jharkhand के टेट परीक्षा पास पारा शिक्षकों को हाई कोर्ट से नहीं मिली राहत। Jharkhand हाई कोर्ट से टेट पास पारा शिक्षकों को राहत नहीं मिली है। इन्हें अदालत के आदेश से झटका लगा है। खंडपीठ ने समायोजन से जुड़े मामले में शुक्रवार को फैसला सुनाते हुए इनकी याचिका खारिज कर दी। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने इस पूरे मामले की सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। Jharkhand हाई कोर्ट से टेट परीक्षा पास पारा शिक्षकों को झटका लगा। खंडपीठ ने टेट पास पारा शिक्षकों के समायोजन से जुड़े मामले में फैसला सुनाया। हाई कोर्ट ने पारा शिक्षकों की याचिका खारिज कर दी है। अदालत ने दोनों पक्षों की ओर से सुनवाई पूरी होने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 रद्द। जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को चुनौती देने वाली याचिका को स्वीकार करते हुए Jharkhand हाईकोर्ट ने इस नियमावली को निरस्त कर दिया है। इस आदेश के साथ ही सभी नियुक्तियाँ भी रद्द हो गई है। चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने जेएसएससी की नियमावली को असंवैधानिक करार दिया। इस नियमावली को आर्टिकल 14 के प्रावधानों का उल्लंघन बताया गया। बता दें, इस नियमावली को आर्टिकल 14 के प्रावधानों का उल्लंघन बताते हुए नियमावली के कंडिका सात के तहत कहा गया है कि Jharkhand के शिक्षण संस्थान से मैट्रिक व इंटर पास करने वाले आवेदन कर सकेंगे, जबकि आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए ये प्रावधान शिथिल रहेगा। वहीं कंडिका नौ में हिंदी व अंग्रेजी को भाषा की सूची से बाहर कर दिया गया था। इस नियमावली से हो रही नियुक्ति रद्द रहेगी। राज्यपाल की आपत्ति खारिज, बिना संशोधन सदन में पेश होगा उत्पाद बिल। Jharkhand सरकार ने Jharkhand उत्पाद विधेयक 2022 पर राज्यपाल रमेश बैस की आपत्तियों को खारिज कर दिया है। पूर्व में विधानसभा के पटल पर रखे गए विधेयक को बिना किसी संशोधन के सदन में पेश किया जाएगा। राज्यपाल की आपत्तियों पर उत्पाद विभाग द्वारा दिए गए जवाब पर संतुष्ट होते हुए बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में इस पर सहमति दी गई।
रामगढ़ में अत्याधुनिक मशीन से ब्रेस्ट और सर्वाइकल कैंसर का इलाज होगा। रामगढ़ के सदर अस्पताल परिसर स्थित नए भवन में शुक्रवार को महिलाओं के लिए ब्रेस्ट और सर्वाइकल कैंसर की जांच के लिए मेगा शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का आयोजन Jharkhand स्वास्थ्य विभाग एवं विमेंस डॉक्टर विंग के संयुक्त तत्वाधान में किया गया था। इस मौके पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने अत्याधुनिक मशीन का उद्घाटन किया। बता दें, मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य विभाग और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की महिला विंग के संयुक्त तत्वाधान में राज्य भर में ब्रेस्ट एवं सर्वाइकल कैंसर का जांच शिविर लगाया जा रहा है। गोड्डा के अडानी पावर प्लांट से 800 मेगावाट बिजली उत्पादन शुरू। गोड्डा के अडानी पावर प्लांट से पहले चरण में 800 मेगावाट बिजली का उत्पादन शुक्रवार से शुरू हो गया है। गोड्डा से 105 किलोमीटर ट्रांसमिशन लाइन के माध्यम से बिजली की आपूर्ति शुरू हुई है। देश में बने अब तक के सबसे उत्कृष्ट थर्मल पावर में से एक अडानी के 1600 मेगावाट के पहले चरण में 800 मेगावाट का उत्पादन कर बांग्लादेश को भेजे जाने का काम शुरू हुआ। इस पावर प्लांट से Jharkhand सरकार को 25 प्रतिशत बिजली मिलेगी। देवघर में खतियानी जोहार यात्रा में विपक्ष पर बरसे cm Hemant. देवघर के आर मित्रा प्लस टू स्कूल में आयोजित खतियानी जोहार यात्रा कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन विपक्ष पर जमकर बरसे। उनके पूरे भाषण में विपक्ष निशाने पर रहा। उन्होंने कहा है कि Jharkhand के खिलाफ बड़ी साजिश रची जा रही है। विपक्ष के झांसे में कतई नहीं आए। विपक्ष जो Jharkhand को बर्बाद करना चाहता है, हम लोग उससे लोहा लेने के लिए तैयार हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार बनने के चंद महीने में ही हमने कई नीतियां बनाई। उद्योग नीति की देश के जाने माने उद्योगपतियों ने सराहना की है। कई बड़े निवेशक Jharkhand में निवेश करने की इच्छा जता रहे हैं, लेकिन विपक्ष को यह पच नहीं रहा है। ये सीबीआई, ईडी, आईटी रेड का बंडरबाट खड़ा करके गलत संदेश दे रहे हैं। रामगढ़ में इक्कीस साल बाद उपचुनाव के आसार। रामगढ़ विधायक ममता देवी को पाँच साल की सजा मिलने के बाद रामगढ़ विधानसभा में उपचुनाव की चर्चा शुरू हो गई है। अगर उपचुनाव होता है तो यहाँ इक्कीस साल बाद उपचुनाव होगा। बता दें कि वर्ष 2000 में सीपीआई के शब्बीर अहमद कुरैशी उर्फ भेड़ा सिंह के निधन के बाद रामगढ़ विधानसभा का सीट खाली हुआ था। फरवरी 2001 में यहाँ Jharkhand का पहला उपचुनाव हुआ था, जिसमें बाबूलाल मरांडी ने स्वर्गीय भेड़ा सिंह की पत्नी नादरा बेगम को हराकर जीत हासिल की थी। गढ़वा के मेराल की प्रखंड प्रमुख दीपमाला कुमारी गिरफ्तार। Jharkhand में एक प्रखंड प्रमुख को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उन्हें शुक्रवार को ही जेल भेज दिया गया। प्रखंड प्रमुख का नाम दीपमाला कुमारी है। दीपमाला कुमारी को पुलिस और पब्लिक के बीच हुई झड़प के एक मामले में नामजद किया गया था। बता दें, गढ़वा जिला के मेराल प्रखंड में पुलिस और पब्लिक के बीच झड़प हुई थी। पुलिस ने बताया है कि 20 अगस्त को मेराल थाना के पास पब्लिक एवं पुलिस के बीच मारपीट की घटना हुई। इस मामले में मेराल की प्रखंड प्रमुख दीपमाला कुमारी को नामजद किया गया था। 16 दिसंबर को उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है।
लापरवाही बरतने वालों पर होगी कार्रवाई, cm Hemant. cm Hemant Soren ने देवघर और गोड्डा जिलों की समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने कहा है कि सरकार ने कई महत्वाकांक्षी योजना शुरू की है। ये योजनाएँ धरातल पर उतरे यह हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने कहा है कि इन योजनाओं को लेकर आपने जो आंकड़े दिए हैं वो काफ़ी उत्साहवर्धक है, लेकिन हकीकत में लोगों के बीच इन योजनाओं को लेकर वैसा उत्साह नहीं देखने को मिल रहा। उन्होंने कहा है कि ऐसी लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, अधिकारी अपनी जिम्मेदारी को गंभीरता से ले। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान लागू कर सपने को पूरा कर रही सरकार, cm Hemant. मुख्यमंत्री के खतियानी जोहार यात्रा के तहत आर मित्रा स्कूल में आयोजित सभा में महागठबंधन ने एकजुटता का प्रदर्शन किया। गठबंधन के सभी नेताओं ने खतियानी जोहार यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खतियानी जोहार यात्रा की तारीफ की और कहा है कि जिस सपने के साथ Jharkhand का गठन किया गया था उसे पूरा करने की दिशा में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को लागू कर सरकार ने उसकी नींव रखी है। इस मौके पर अल्पसंख्यक पर्यटन कल्याण व खेलकूद विभाग मंत्री हफीजुल हसन ने कहा है कि आज का दिन गर्व का दिन है। जिस विश्वास से सरकार का गठन हुआ है उस पर खरा उतरने का प्रयास किया जा रहा है। नियोजन नीति को लेकर राज्य में सियासत गरम। हेमंत सरकार की नियोजन नीति Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा रद्द किए जाने पर राजनीति शुरू हो गई है। सत्तारूढ़ दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राजद के लिए यह फैसला निराशाजनक रहा है। फैसला आने के बाद जहां बीजेपी आक्रामक है, वहीं सत्तारूढ़ दल सरकार के बचाव में उतर आई है। बता दें, आजसू विधायक लंबोदर महतो ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि हम लगातार इस नीति के खिलाफ सदन में आवाज़ उठाते रहे हैं कि राज्य में दसवीं और बारहवीं पास को आधार बनाने का फैसला राज्य हित में नहीं है, लेकिन सरकार ने नहीं माना। आज सरकार को हाई कोर्ट में घुटना टेकना पड़ा। यदि सरकार सदन में हमारी बात को मान लेती तो आज उससे लज्जित होना नहीं पड़ता। यह पूरी तरह से असंवैधानिक नीति थी, जिस वजह से सरकार को यह दिन देखना पड़ रहा है। हिंदी होनी चाहिए Jharkhand हाई कोर्ट की कार्यवाही। राज्यपाल राज्यपाल रमेश बैस ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखा है। उन्होंने जिक्र किया है कि Jharkhand की राजभाषा हिंदी है। यहाँ के ज़्यादातर लोग हिंदी बोलते हैं और समझते भी हैं। बहुत ही कम लोग हैं जो अंग्रेजी बोल पाते हैं। इसके बावजूद Jharkhand उच्च न्यायालय की कार्यवाही में अंग्रेजी भाषा का इस्तेमाल होता है। संविधान में निहित प्रावधानों का उपयोग करते हुए हिंदी को Jharkhand उच्च न्यायालय की भाषा अब तक नहीं बनाया जा सका, जबकि देश के हिंदी भाषी कई राज्यों मसलन उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और बिहार के उच्च न्यायालयों में हिंदी भाषा को शामिल किया गया है। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 26 दिसंबर से। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 के आयोजन हेतु खेलकूद एवं युवा कार्य निदेशालय के कार्यालय में आयोजित समिति की बैठक की गई। मैच का उद्घाटन 26 दिसंबर को एवं समापन 29 दिसंबर को मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में किया जाएगा।
इस प्रतियोगिता में चारों जोन के विजेता एवं उप विजेता महिला वर्ग एवं पुरुष वर्ग के टीम भाग लेंगे। प्रतियोगिता नॉकआउट कम लीग आधार पर खेला जाएगा। मैच का संचालन Ranchi के दो मैदान, मोराबादी स्थित मंदिर मैदान एवं बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम मोराबादी में होगा, जबकि खिलाड़ियों के ठहरने एवं भोजन की व्यवस्था एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में की जाएगी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.